सो गाइस, आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप लोग अपने फेसबुक का पासवर्ड किस प्रकार से चेंज कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको फेसबुक का पासवर्ड चेंज करने के लिए आपको अपने फेसबुक अकाउंट को लॉगिन करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं हमारे पास यहाँ पर हमारा फेसबुक अकाउंट लॉगिन हुआ है और यहाँ पर आपको चाहें कई सारे लोग बोलते हैं कि भाई हमें फेसबुक का पासवर्ड ही याद नहीं है, तो किस प्रकार से हम फेसबुक का पासवर्ड पता कर सकते हैं, तो उसके बारे में भी आपको हम बता देंगे। अभी आप अपने फेसबुक का पासवर्ड कैसे चेंज करेंगे उसके बारे में सीख लीजिए। सबसे पहले आप लोग थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे और थ्री लाइन पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे की ओर आना है। जैसे आप नीचे की ओर आएंगे सेटिंग एंड प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर आप बिना सोचे समझे सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देंगे। अब जैसे सेटिंग के ऊपर क्लिक करेंगे अब यहाँ पर आपको मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी, आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। अब जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको बहुत सारे ऑप्शन मिलेंगे। पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे आप पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के ऊपर क्लिक करते हैं तो आप देख पाएंगे अभी यहाँ पर हमारा प्रोटेक्शन प्रोटेक्शन लगा हुआ है और यहाँ पर मैंने इसे लॉक नहीं किया है। इस बात का ध्यान रखिएगा, यहाँ से आप अपनी प्रोफाइल को लॉक भी कर सकते हैं। और ऑप्शन मिलते हैं चेंज पासवर्ड का, सबसे ऊपर मिल जाता है। आप जहाँ का भी पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं, जैसे कि हमारी तीन प्रोफाइल है, Azad Kushwaha, इंस्टाग्राम लिंक है। हम अपने फेसबुक का चेंज करना चाहते हैं तो फेसबुक के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर अपना पुराना पासवर्ड डाल देंगे, न्यू पासवर्ड डालेंगे, उसी पासवर्ड को रिपीट करेंगे, आपका चेंज पासवर्ड पर क्लिक करेंगे, आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा। लेकिन बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई हमें यहाँ पर अपना पुराना पासवर्ड ही याद नहीं है, तो उसके लिए भी आपको एक तरीका मिलता है फॉरगेट पासवर्ड का, जिसके ऊपर क्लिक करके आप लोग यहाँ पर अपना एक नया पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं। और यहाँ पर आपके जो जीमेल आईडी आपको दी जाती है उस जीमेल आईडी के ऊपर आपके पास मेल जाएगा, उस मेल का ओटीपी आपको डालना पड़ेगा या फिर नंबर आ जाएगा, नंबर का ओटीपी आपको डालना पड़ेगा। आप लोग आसानी से अपने पासवर्ड को फॉरगेट कर पाएंगे और वही आपका नया पासवर्ड बन जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा।